सब्सक्राइब कीजिए Savvy Share Academy को और प्रेस कीजिए bell icon for more updates.
दोस्तों, मैंने कल कहा था, यदि आपको याद है, कि आज के दिन मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल रहेगा। तो बात यही रहा लगभग, यानी मार्केट आज पॉजिटिवली वॉलेटाइल रहा। कहने का अर्थ ये है, अगर आप ध्यान दें कि सुबह सवा नौ बजे मार्केट 220, 30 से प्लस शुरू हुआ, फिर 160, 120, 140 के रेंज में चलता रहा। फिर दिन भर आपने देखा होगा 200 से से 300 के पॉइंट के बीच में ही रहा और कुल मिला के बाइंग फोर्स आगे चलकर 300 और 350 जैसे आपने देखा आज Sensex ने आज का closing 57,943, 350 point plus, Nifty 50 17,325, 103 point plus. दोस्तों, सबसे खास लेटेस्ट न्यूज़ जो मैं आपको बताने जा रहा हूं उस पर ध्यान हो कि इस समय रशिया और यूक्रेन के शांति वार्ता का विषय टर्की में इनिशिएटिव लिया गया है, जो एक, एक आशा की किरण है कि पॉजिटिवली अच्छी बात हो जाए, शांति वार्ता की बात आ, सफल हो। ये सब बातें ट्रेडर्स ने और ट्रेडिंग जोन ने इस चीज़ का आभास किया, स्टडी किया, जिसके फलस्वरूप मार्केट में बाइंग फोर्स बढ़ा है। बेसिक कारण आपको मैं बता रहा हूँ। अब ये शांति वार्ता सफल हुआ और वॉर पूर्ण रूप से पूर्ण विराम लग गया, इसमें सीज फायर हो जाए तो बस, तो फिर देखिए मार्केट एक अच्छा खासा बुलिश ट्रेंड पकड़ ही लेगा फिर। तो अभी भी बस यही कहूँगा कि जिस हिसाब से मार्केट ने टर्निंग पॉइंट दिया है, अच्छा संकेत तो है, अच्छा संकेत है, अच्छी बातें हैं। बस ये बशर्ते कि ये वार्ता पूर्ण हो, पूर्ण रूप से सफल हो। और जैसे मैंने अभी अभी बताया आपको कि टर्की में यहाँ इनका विषय आज की तारीख में यही सब बात विषय चल रहा है, तो ये कार्य अगर सफल रहा, शांति वार्ता सफल रहा, तो समझ लीजिए मार्केट में बहुत जोरदार प्रगति और बुलिश ट्रेंड आ ही जाएगा। तो चलिए, तो आशा की बात हो गई, यानी हम एक आशावादी रूप में सोचते हैं तो अच्छी बात ही सोचते हैं, और जब अच्छा सोचते हैं तो हर कार्य में एक सही डायरेक्शन भी अच्छा ही होता है। फिलहाल तो ठीक है, अच्छी बात है। तो हम देखते हैं कल की तारीख में 30 मार्च, हाँ 30 मार्च 2022, मार्केट जिस हिसाब से आज क्लोजिंग दिया है दोस्तों, जैसे कि हम पॉजिटिव ट्रेंड का रूप देख ही रहे हैं, तो दोस्तों कल की तारीख में मार्केट एक पॉजिटिव ट्रेंड में चलेगा।
मार्केट का पॉइंट पॉजिटिव ट्रेंड में चलेगा और उसी के साथ साथ थोड़ा सा हल्का दबाव भी रहेगा दोस्तों। उस दबाव के कारण में थोड़ी सी वॉलेटिलिटी भी कल आ सकती है, क्योंकि परसों मंथली एक्सपायरी है, यानी कि फ्यूचर एंड ऑप्शन का गुरुवार के दिन फ्यूचर एंड ऑप्शन का मंथली एक्सपायरी है। जैसे आप जानते ही हैं थर्टी फर्स्ट मार्च वहाँ अकाउंटिंग क्लोजिंग है और यहाँ फ्यूचर एंड ऑप्शन का भी एक्सपायरी है, तो उस हिसाब से थोड़ा सा दबाव कल रह सकता है, क्योंकि परसों सेटलमेंट का सारा कार्य विषय है, तो कुछ न कुछ शेयर्स को फिर बेचने वाली बात और वो सेलिंग प्रेशर भी आ सकता है। फिलहाल तो मैं ये देख रहा हूँ कि मॉर्निंग में मार्केट एक पॉजिटिव ट्रेंड जरूर दिखाएगा। उसी के साथ साथ जैसे मैंने अभी अभी कहा कि दबाव का विषय बनेगा, तो दबाव होने से मार्केट में थोड़ा सा सेलिंग आ सकता है। अगर पॉजिटिव ट्रेंड और न्यूज़ कुछ अच्छा रहा तो मार्केट और पॉजिटिव लेवल पे चला जा सकता है। और ऐसा नहीं रहा और एक कोई न्यूज़ का अपडेट नहीं है, कोई बात नहीं है, तो दोपहर के बाद मार्केट में एक थोड़ा सा दबाव के कारण हल्का सा, जैसे मैंने कहा ना, वॉलेटिलिटी के कारण थोड़ा सा नीचे का रूप बन सकता है, बन सकता है, ये चांसेस भी बना हुआ है। मैं फिर से दोहरा रहा हूँ दोस्तों कि कल के लिए मार्केट पहले पॉजिटिव ट्रेंड देख रहा हूँ और उसके बाद जस्ट बिकॉज ऑफ जिससे कहते हैं ना कि परसों एक्सपायरी है, उसके कारण हो सकता है एक दबाव मार्केट में आ सकता है कल की तारीख में। तो इसके कारण क्या होगा, मार्केट में वॉलेटिलिटी आ जाएगी। तो पॉजिटिव ट्रेंड विथ वॉलेटिलिटी, ये बात कल की तारीख में शामिल है दोस्तों। तो कुछ सेक्टर के शेयर्स बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हैं और उस हिसाब से सेलिंग भी कुछ सेक्टर के हो सकते हैं। तो ये कल की बात हो गई दोस्तों। आ, मैं मानता हूँ जो मैंने कहना चाहा वो बात आपके लिए सरल रूप में आपने समझ ली है। चलिए दोस्तों, खास रूप से मैं आज ही के दिन एक बात दोहरा रहा हूँ, बस कल की तारीख में नहीं दोहराऊंगा कि इसलिए मैं इसलिए इसलिए ये बात को आज ही कह देना चाहता हूँ कि परसों यानी थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 के दिन हमारा जो लाइफ मेंबरशिप का 50% का जो ऑफर है वो उसका ऑफर का बाद विषय परसों ही समाप्त हो रहा है, जिसमें मैंने इस ऑफर में ये भी दिया है कि एक मल्टीबैगर एक स्टॉक आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। और वो मल्टीबैगर दोस्तों आज भी बहुत जोरदार five percent, six percent, seven percent के लेवल पर आज ही बढ़ गया, जो मैं मल्टीबैगर फ्री ऑफ कॉस्ट में देना चाहता हूँ।
चलिए, मैं तो ये आपके नॉलेज के लिए बता दिया कि जो लाइफ मेंबरशिप है उसका फिफ्टी परसेंट और वो है जस्ट थर्टी फर्स्ट मार्च तक सीमित है। तो यदि आपने प्लान किया है तो ये कल ही के तारीख में ले लीजिए, क्योंकि थर्टी फर्स्ट मार्च के जस्ट नौ बजे तक, रात के नौ बजे तक ये ऑफ़र वैलिड रहेगा। उसके बाद ये ऑफ़र में पूर्ण विराम लग जाएगा। बस यही कहना था दोस्तों। और इसी के साथ साथ आपको ये भी मालूम है कि हमारा जो दूसरे भी सर्विसेज हैं, जैसे हमने कहा है बेस्ट एसआईपी स्टॉक, उसमें भी 50 परसेंट डिस्काउंट है, वो भी थर्टी फर्स्ट मार्च तक ही सीमित है। ये भी आप ध्यान में ले लीजिए। और बाकी तो मैंने जो आपको पहले ही कहा था कि जैसे आप अगर सीखना चाहते हैं फंडामेंटल एनालिसिस, टेक्निकल एनालिसिस, तो इसमें भी आपका पॉइंट ये ध्यान रहे कि 50 परसेंट डिस्काउंट है और इन सर्विसेज पे 50 percent discounts only up to thirty first March two thousand twenty two तक ही सीमित है। ये बात को आप नोट कर लीजिए और इस हिसाब से आप प्लान कर लीजिए। साथ दोस्तों, हमारा जो खास रूप से मल्टीबैगर स्टॉक है वो लगातार गतिशील चल रहा है, पॉजिटिव ट्रेंड में चल रहा है। और उसी के साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि जो हम मल्टीबैगर के साथ हमारा पेनी स्टॉक भी गतिशील है, वो भी पॉजिटिव ट्रेंड में चल रहा है। और ख़ास रूप से मैं ये भी कहूँगा कि हमारा जो जेम्स स्टॉक है वो भी एक पॉजिटिव ट्रेंड में ही चल रहा है आज की तारीख में। इससे संबंधित जो भी आपको जानकारी चाहिए दोस्तों, आप व्हाट्सएप में मैसेज कीजिए, आपको सारी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। इसके अलावा हमारा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस और मल्टीबैगर पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस ये भी पूर्ण रूप से कार्यरत है। इससे संबंधित भी आपको जो भी जानकारी चाहिए आप व्हाट्सएप में मैसेज कीजिए, आपको सारी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं, फिर मिलते हैं।